अब ईरान ने दिखाया अमेरिका को ठेंगा, चीन से करने वाला है सबसे बड़ी डील। एशिया में भारत को भी सबसे बड़ा झटका। दुश्मन का दुश्मन हमेशा दोस्त होता है। चीन और ईरान दोनों का दुश्मन भी कॉमन है और वो है अमेरिका। लिहाजा अब ईरान और चीन बहुत तगड़े दोस्त बन चुके हैं। हालांकि ईरान भारत का भी अच्छा दोस्त रह चुका है, लेकिन अब वो जो करने जा रहा है उससे अमेरिका के साथ साथ भारत को बहुत बड़ा झटका लगने वाला है, क्योंकि पश्चिमी एशिया में अमेरिका के साथ चल रही तनातनी के बीच ईरान और चीन जल्द ही एक महाडील पर समझौता कर सकते हैं, जिसके चलते चीन ईरान से बेहद सस्ती दरों पर तेल खरीदेगा और बदले में चीन ईरान में 400 अरब डॉलर का निवेश करेगा। इतना ही नहीं, चीन ईरान को सुरक्षा और घातक आधुनिक हथियार देने में भी मदद करेगा। चीन अगर अपने मकसद में कामयाब हो जाता है तो ये न केवल अमेरिका बल्कि भारत के लिए भी बड़ा झटका साबित होगा। कहां तक पहुंच चुकी है डील? न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान और चीन के बीच 25 साल के रणनीतिक समझौते पर बातचीत पूरी हो गई है। हालांकि अभी इसे ईरान की संसद मजलिस से मंजूरी नहीं मिली है। इस डील के 18 पन्ने के दस्तावेजों से पता चलता है कि चीन बहुत कम दाम में अगले 25 साल तक ईरान से तेल खरीदेगा। इसके बदले में चीन बैंकिंग, आधारभूत ढांचे जैसे दूरसंचार, बंदरगाह, रेलवे और ट्रांसपोर्ट में निवेश करेगा। माना जा रहा है कि इस डील के बाद ईरान की चीन के जीपीएस कहे जाने वाले बाइदू तक पहुंच हो जाएगी। इतना ही नहीं, चीन ईरान में 5G service शुरू करने में मदद कर सकता है। चीन ईरान का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। मई 2018 में परमाणु डील से अमेरिका के हटने के बाद ईरान बुरी तरह से अमेरिकी प्रतिबंधों की मार झेल रहा है। इससे उसका तेल निर्यात बहुत कम हो गया है। चीन के साथ डील के बाद उसे अगले 25 साल तक 400 अरब डॉलर का निवेश मिल सकता है। चीन ईरान डील में सैन्य सहयोग जैसे हथियारों का विकास, संयुक्त ट्रेनिंग और खुफिया सूचनाओं की ट्रेनिंग भी शामिल है। इस वजह से ईरान चीन की अमेरिका से दुश्मनी। इस समय ईरान और चीन दोनों की ही अमेरिका से तनातनी चल रही है। ईरान से जहां अमेरिका का परमाणु कार्यक्रम को लेकर गतिरोध चल रहा है, वहीं चीन के साथ ट्रंप प्रशासन का कई मुद्दों पर वॉर चल रहा है। अमेरिका ने आरोप लगाया है कि चीन बौद्धिक संपदा अधिकार की चोरी कर रहा है और वहां पर बिजनेस करने वाली अमेरिकी कंपनियों पर तकनीक के हस्तांतरण का दबाव डाला जा रहा है। इस समझौते में कहा गया है कि ईरान और चीन दो प्राचीन एशियाई संस्कृतियां हैं। व्यापार, अर्थव्यवस्था, राजनीति, संस्कृति और सुरक्षा के क्षेत्र में दो भागीदार हैं। साथ ही दोनों देशों का कई द्विपक्षीय और बहुपक्षीय हितों पर एक समान विचार है और अब एक अन्य रणनीतिक भागीदारी पर विचार करेंगे। महाडील से अमेरिका और भारत को झटका क्यों?
चीन और ईरान के बीच अगर ये डील सफल हो जाती है तो अमेरिका और भारत को बड़ा झटका लग सकता है। ट्रंप प्रशासन लंबे समय से इस प्रयास में है कि ईरानी प्रशासन के सैन्य और परमाणु महत्वाकांक्षाओं को देखते हुए उसे अलग थलग कर दिया जाए। यही नहीं, चीन अगर इस इलाके में अपनी सैन्य पकड़ बना लेता है तो पश्चिमी एशिया में अमेरिकी सैन्य प्रभाव पर संकट आ जाएगा। चीन अफ्रीका के जिबूती में पहले ही विशाल नेवल बेस बना चुका है। एक्सपर्ट्स की माने तो इस डील से भारत को भी झटका लग सकता है। भारत ने ईरान के बंदरगाह चाबहार के विकास पर अरबों रुपए खर्च किए हैं। अमेरिका के दबाव की वजह से ईरान के साथ भारत के रिश्ते नाजुक दौर में हैं। चाबहार व्यापारिक के साथ साथ रणनीतिक तौर पर बेहद महत्वपूर्ण है। ये चीन की मदद से विकसित किए गए पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट से महज 100 किलोमीटर दूर है। भारत को भी अमेरिका, सऊदी अरब, इजराइल बनाम ईरान में से किसी एक देश को चुनना पड़ सकता है। एक वक्त था जब ईरान भारत का मुख्य तेल आपूर्ति करता था, लेकिन अमेरिका के दबावों की वजह से नई दिल्ली को तेहरान से तेल आयात को तकरीबन खत्म करना पड़ा। चीन की ईरान में उपस्थिति से भारतीय निवेश के लिए संकट पैदा हो सकता है। भारत चाबहार के जरिए अफगानिस्तान तक सीधे अपनी पहुंच बढ़ाना चाहता है, लेकिन ताजा मामले को देखते हुए नहीं लगता है कि भारत इस क्षेत्र में अपना दखल बढ़ा पाएगा।